Special cases of magnetic field B due to current carrying conductor, ठीक है। सो करंट कैरिंग conductor के कारण किसी भी पॉइंट पर डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन में हम लोग Magnetic field कैसे निकालते हैं ये हम लोग इस वीडियो में देखेंगे, ठीक है। सो इसके चार स्पेशल केस हैं और मेनली इसी पर न्यूमेरिकल पूछा जाता है, ठीक है। सो आइए फर्स्ट केस हम लोग देखते हैं। सो फर्स्ट केस में जो करंट कैरिंग conductor है ये फाइनाइट लेंथ का है, ये इनफाइनाइट नहीं है, फाइनाइट है, ठीक है। सो इस फाइनाइट करंट कैरिंग conductor के कारण magnetic field at a perpendicular distance R, ठीक है, इस करंट कैरिंग conductor से परपेंडिकुलर डिस्टेंस आर, याद रखिएगा ये 90 डिग्री है, ठीक है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस आर इस पॉइंट पी पर Magnetic field हम लोग कैसे निकालेंगे। मान लीजिए इसका दो एंड, ठीक है, वन एंड this and यहाँ पर थीटा वन एंगल बनाता है पी पर, ठीक है, इस हॉरिजॉन्टल के साथ, और ये एंड जो है ये यहाँ पर थीटा टू एंगल बनाता है इस हॉरिजॉन्टल के साथ, ठीक है, पी पॉइंट पर, ठीक है। सो Magnetic field पी पर अगर हम लोग को निकालना है तो फॉर्मूला हम लोग यूज करते हैं mu naught I divide by four pi R, R is the distance this one, bracket में sine theta one plus sine theta two, ठीक है। अब ये फॉर्मूला कहाँ यूज होता है, मान लीजिए इस तरह से कोई रेक्टेंगल या स्क्वायर शेप का करंट कैरिंग एलिमेंट है, ठीक है, इस तरह से, ठीक है ना, स्क्वायर शेप है वायर, इसको बेंड करके इस तरह से रेक्टेंगल या स्क्वायर बना दिया गया और इसमें करंट आई फ्लो हो रहा है, ठीक है ना। सो इस केस में क्या है, देखिए ये जो लेंथ है ना ये फाइनाइट है, ये भी फाइनाइट है, फाइनाइट है, फाइनाइट है, ठीक है। सो इसमें जो फॉर्मूला हम लोग यूज़ करते हैं ये ये वाला यूज़ करते हैं। अगर इसमें सेंटर पे हम लोगों को बोल दिया गया इस रेक्टेंगल या स्क्वायर के सेंटर पर Magnetic field बी निकालने के लिए, सो हम लोग ये फॉर्मूला यूज़ करके चलते हैं, ठीक है। इसमें क्या करते हैं, बस सिर्फ इस फाइनाइट ये जो लेंथ ऑफ conductor है इससे हम लोग कैलकुलेट कर लेते हैं कि यहाँ पर ये एंगल कितना बना, ठीक है। सिमिलरली इसके लिए हम लोग ये एंगल कैलकुलेट करते हैं, ये एंगल कैलकुलेट करते हैं कितना बना, और उसके बाद पुट करके इसमें हम लोग निकाल देते हैं, ठीक है, इसके लिए, इसके लिए, देन इसके लिए, इसके लिए, ठीक है। देन डायरेक्शन देख के हम लोग इसको ऐड कर देते हैं, ठीक है। सो फॉर्मूला इसमें ये यूज होगा। मान लीजिए इनफाइनाइट करंट कैरिंग conductor है, मीन्स करंट कैरिंग conductor ये इनफाइनाइट लेंथ का। अब इससे हम लोगों को परपेंडिकुलर डिस्टेंस आर पर Magnetic field निकालना है। सो Magnetic field के लिए फॉर्मूला क्या हो जाएगा इस केस में, इनफाइनाइट है, सो इनफाइनाइट अगर है that means कि ये जो थीटा एंगल देख रहे हैं ये क्या होगा, ये इस तरह से जीरो से बढ़ेगा और इस तरह से ये 90 डिग्री पाई बाई टू हो जाएगा। सिमिलरली ये भी क्या होगा, नीचे की तरफ इस तरह से पाई बाई टू हो जाएगा, ठीक है ना। सो ये angle theta one pi by two और ये थीटा टू भी पाई बाई टू होगा। सो ये conductor इनफाइनाइट लेंथ का हमारा बन जाएगा, ठीक है। सो बी का फॉर्मूला इसमें क्या हो जाएगा, mu naught I divide by four pi R sine pi by two plus sine pi by two, क्योंकि दोनों ही एंगल पाई बाई टू होगा। सो ये वन प्लस वन टू हो गया, सो यहाँ टू से ये फोर टू टाइम कैंसिल हो जाएगा। सो बी का वैल्यू आएगा mu naught I divide by two pi R, ठीक है। सो मान लीजिए अगर इस तरह से दो conductor दिया हुआ इनफाइनाइट करंट कैरिंग conductor, ठीक है ना, ठीक है, टू है ना, और इसमें करंट का डायरेक्शन ऊपर है, इसमें नीचे, आपको बोला गया इससे एट ए डिस्टेंस इस पॉइंट पर आपको निकालना है, लेट्स से पी पॉइंट, इसका डिस्टेंस यहाँ से आपका दे दिया आर वन इस वायर से, और इस वायर से दे दिया आपका आर टू, ठीक है। सो इस केस में अगर हम लोग को निकालना है Magnetic field, सो हम लोग इस फॉर्मूला को यूज करते हैं, ठीक है। Direction is different, thumb rule से हम लोग निकाल लेंगे डायरेक्शन, ठीक है। देन थर्ड, थर्ड में इन्फानाइट करंट कैरिंग conductor है but at a distance R from one end, ठीक है, at a distance R from perpendicular distance, at a perpendicular distance R from one end of the wire, ठीक है, या one end of the conductor, means इस करंट कैरिंग conductor के एक एंड से परपेंडिकुलर डिस्टेंस आर पर हम लोग को Magnetic field निकालना है। सो एक एंड पर, सो एक एंड का मतलब है कि यहाँ पर जो ये थीटा जो है, ये थीटा टू जो देख रहे हैं, ये क्या होगा, इस तरह से जीरो हो जाएगा, ठीक है। और थीटा वन क्या हो जाएगा, इन्फिनिटी हो जाएगा, क्योंकि इसको इन्फिनाइट बनाना है। सो इस केस में बी का वैल्यू हो जाएगा mu naught I divide by four pi R, और साइन थीटा वन का वैल्यू पाई बाई टू और थीटा टू का value zero. So mu naught I by four pi R होगा। ये कहाँ यूज करेंगे, जैसे मान लीजिए कुछ इस तरह का शेप देखा होगा आप लोगों ने, इस तरह का, ठीक है, ऐसा है ये सेमी सर्कुलर वायर इस पोर्शन में, देन यहाँ पर ये इन्फिनाइट वायर इस तरह से, ठीक है, और इसमें करंट इस तरह से फ्लो हो रहा है, ठीक है। सो इसमें देखेंगे अगर तो ये जो पोर्शन आप देख रहे हैं ना, ये पोर्शन ये इन्फिनाइट करंट कैरिंग conductor है, ये भी इन्फिनाइट करंट कैरिंग conductor है, और ये क्या है, सेमी सर्कुलर वायर है। सो इसमें बोला गया इस सेंटर ओ पर निकालने के लिए Magnetic field. सो इसमें हम लोग क्या करेंगे, इस सेमी सर्कुलर वायर के लिए, तो इसका तो डिफरेंट फॉर्मूला है, ठीक है, बट इस वायर के लिए जो इन्फिनाइट लेंथ का हम लोग देख रहे हैं, इसके वन एंड से परपेंडिकुलर डिस्टेंस आर पर ये पॉइंट है, तो इसमें जो फॉर्मूला यूज होगा, इसमें फॉर्मूला ये वाला यूज होगा, याद रखिएगा, ठीक है। देन फोर्थ केस, अगर मान लीजिए पॉइंट आपका on the current carrying conductor है, ठीक है, या axis of the current carrying conductor पर है, ठीक है, इस तरह से करंट कैरिंग conductor है, सो इस पर मान लीजिए इस पॉइंट पर है, यहाँ पर है, ठीक है, या कहीं भी है, इस, इस वायर पर लाई कर रहा है पॉइंट। सो इस केस में जो Magnetic field बी होगा at this point, this point, this point, ये आपका जीरो होगा। जीरो कैसे होगा, आपको याद होगा इस तरह कुछ फिगर डेरिवेशन हम लोग जब करते हैं, सो करंट कैरिंग conductor मान लीजिए वायर इस तरह से करंट कैरिंग वायर है, इसमें करंट आई है, सो हम लोग क्या करते हैं, एक डीएल लेंथ का करंट एलिमेंट मानते हैं, ठीक है, डीएल लेंथ का, ठीक है। सो इस डीएल लेंथ का जो डायरेक्शन ऑफ डीएल होता है वो क्या होगा, इस पर इस तरह से इसको आगे बढ़ाइएगा, सो ये डायरेक्शन ऑफ डीएल हो गया, ठीक है। सो इसके सेंटर से एट ए डिस्टेंस आर हम लोग को पी पर Magnetic field निकालने के लिए हम लोग एक जनरल फॉर्मूला डिराइव करते हैं, जिसका फॉर्मूला होता है mu naught by four pi I D L sine theta divide by R square, ठीक है। और ये थीटा क्या है, एंगल है बिटवीन दिस आर वेक्टर, ठीक है, ये आर वेक्टर और ये डीएल वेक्टर के बीच में, ठीक है। सो अगर ये पी इस डीएल पे लाई करे, ठीक है, सो ये पी क्या होगा, ये थीटा क्या होगा, ये आपका जीरो डिग्री हो जाना चाहिए, सो डैट ये जो आर आप देख रहे हैं ये आपका पैरेलल हो जाए डीएल का, ठीक है, ये आर डीएल का पैरेलल हो जाए। सो आर अगर डीएल का पैरेलल होगा तो उस केस में क्या होगा, थीटा जीरो हो जाएगा, सो साइन जीरो का वैल्यू क्या होगा, जीरो होगा, सो बी आपका जीरो हो जाएगा, ठीक है। सो।
dl is parallel to r cap, so that dl cross r is zero, that is sin theta is zero, ठीक है, sin zero degree is zero, ठीक है। सो इस केस में बी का वैल्यू जीरो होगा। अब ये कहाँ यूज करेंगे, जैसे मान लीजिए कुछ इस तरह का शेप आपको गिवन है, इस तरह का, ठीक है, है ना, और इसमें बोल दिया आपको इस पॉइंट पर निकालने के, that is the centre of this arc या सेगमेंट ऑफ द सर्कल और इसके सेंटर पर, दोनों का सेंटर सेम है, ठीक है। सो इस तरह का कोई शेप है, अगर वायर का इस तरह से शेप बना दिया गया है और आपको बोला गया है इसके सेंटर पर निकालने के लिए, सो देखिए इसके लिए तो Magnetic field आएगा, इसके लिए भी आएगा, और दोनों एक दूसरे का अपोजिट डायरेक्शन होगा, क्योंकि थंब रूल से इसके लिए magnetic field out of the plane हो गया, ऊपर की तरफ हो गया, और इसके लिए क्या हो जाएगा, थंब नीचे की तरफ, ठीक है। सो इनटू द होगा, इसके लिए यहाँ पर इनटू द हो जाएगा, इसके लिए आउट ऑफ द प्लेन होगा। सो दोनों का डिफरेंस ले लेंगे, बट इस सेगमेंट ऑफ वायर के लिए ये वाला पॉइंट क्या हो जाएगा, इस वायर के एक्सिस पर लाई कर रहा है, इसके लिए भी इसके वायर के एक्सिस पर लाई कर रहा है। सो इसके लिए और इसके लिए Magnetic field बी पर, सॉरी यहाँ ओ पर जीरो होगा, तो Magnetic field सिर्फ और सिर्फ इसके लिए आएगा और इसके लिए आएगा, और दोनों का डायरेक्शन देखते हुए हम लोग इसका सम या डिफरेंस ले लेंगे, ठीक है। सो इस तरह से देखिए फोर स्पेशल केसेस है magnetic field due to current carrying conductor. अगर आप इसको याद रखते हैं तो इस तरह का कोई भी प्रॉब्लम आप लोग सॉल्व कर लेंगे, ठीक है।